hello everyone friends, Aaj Ke video में मैं आपको WhatsApp के एक ऐसे ख़तरनाक ट्रिक के बारे में बताऊंगा जो आपको ज़रूर पता होना चाहिए। जी हाँ फ्रेंड्स, देखिए जैसे कि कोई भी फ्रेंड ने मेरे WhatsApp पे मैसेज किया और इस मैसेज को मैं खोल के देख लिया और खोल के देखने के बाद क्या करता है, सेकंड वाले जो फ्रेंड जिसने मैसेज को भेजा है वो इस फ़ोटो को यहाँ से डिलीट कर देता है और वो एवरीवन कर देता है। और डिलीट होने के बाद देखिए ये फ़ोटो जो है डिलीट हो गया और मैं अब इस फ़ोटो को रिकवर नहीं कर सकता। जी हाँ फ्रेंड्स, ऐसे में क्या होता है, जब आप किसी दूसरे के WhatsApp पे अगर इसे सेंड करेंगे तो आप बार-बार किसी दूसरे के WhatsApp पे सेंड नहीं कर सकते कोई भी मैसेज, वो परेशान हो जाएगा। और कभी-कभी ऐसा भी होता है जो आपका पर्सनल फ़ोटो होता है, पर्सनल चीज़ होता है, आप उसे दूसरे के WhatsApp में सेंड नहीं कर सकते और ऐसे में वो फ़ोटो सामने वाला जो आपको भेजता है वो उसे डिलीट कर देता है, तो ऐसे में वो फ़ोटो आपके मोबाइल से गायब हो जाता है। लेकिन Aaj Ke video में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप अपने डिलीट होने वाले फ़ोटो को बचा सकते हो। जी हाँ फ्रेंड्स, तो चलिए इसके लिए मैं अपने होम बटन को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। एक बात पहले अच्छे से समझ लीजिए फ्रेंड्स, जब कोई भी आपके WhatsApp पे कोई भी मैसेज करता है तो वो आपके WhatsApp वाले नंबर पे मैसेज नहीं आता है। जी हाँ फ्रेंड्स, जब कोई दूसरा व्यक्ति आपके WhatsApp पे जब मैसेज करता है तो वो आपके WhatsApp पे आता है, लेकिन वो उसके नंबर से मैसेज आता है। ऐसे में आपका जो WhatsApp जिस नंबर से चल रहा है वो नंबर बिल्कुल खाली रहता है और ये चीज़ आपको पता नहीं है। लेकिन कैसे ये चीज़ वर्क करता है ये मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स। तो चलिए मैं यहाँ से होम स्क्रीन पे आ जाता हूँ और होम स्क्रीन आने के बाद मैं यहाँ से डायल पैड को ओपन कर लेता हूँ। और ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको वो नंबर यहाँ पे सेव कर लेना है जिस नंबर से आपका WhatsApp चल रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, सब कुछ आप आसानी से समझ जाएंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छी नहीं लगती तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दीजिएगा, लेकिन आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपका ये प्रॉपर वर्क करेगा और आपको ये ट्रिक पता भी होनी चाहिए। तो चलिए बिना लेट किए हुए मैं अपने मोबाइल नंबर को यहाँ से सेव करता हूँ। मैं वही नंबर को यहाँ पे सेव करूँगा जिस नंबर से मेरा WhatsApp चल रहा है। तो चलिए मैं अपना WhatsApp नंबर ही अपने मोबाइल में सेव कर लेता हूँ। सो फ्रेंड्स, इस तरह से देखिए मेरा जो WhatsApp नंबर है ये पहले से ही सेव है, क्योंकि मेरा नंबर मेरे मोबाइल में सेव है। तो चलिए ये कैसे वर्क करता है मैं आपको बताता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने अपने WhatsApp को यहाँ से ओपन कर लिया और ओपन करने के बाद अब मैं दूसरा जो मोबाइल है उस मोबाइल से मैं इस मोबाइल में मैसेज सेंड करता हूँ। सो फ्रेंड्स देखिए ये जो एक फ्रेंड्स है इसने हमें मैसेज किया है और हमें लगता है कि ये मैसेज वो डिलीट कर देगा सामने वाला। तो हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, सबसे पहले जो है इस फ़ोटो को यहाँ से टच करके रखेंगे, सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करके रखने के बाद यहाँ से सेंड पे क्लिक करेंगे और सेंड पे क्लिक करने के बाद हम दूसरे के व्हाट्सएप पे इसे सेंड नहीं करेंगे फ्रेंड्स, हम अपने ही व्हाट्सएप पे सेंड करेंगे, जिससे ये किसी के पास भी ये फ़ोटो नहीं जाएगा और सेव भी हो जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, हम यहाँ पे सर्च में क्लिक करेंगे और हम अपना व्हाट्सएप नंबर डाल देंगे। तो चलिए हम अपने व्हाट्सएप नंबर डाल देते हैं जिस नाम से सेव किए हुए हैं। तो मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर डाल दिया और ये मेरा व्हाट्सएप नंबर सबसे ऊपर में आ गया है। जिस नंबर से व्हाट्सएप चल रहा है उसी को मैं यहाँ से ओपन करूँगा और इस पर सेंड कर दूँगा। इस तरह से मैंने अपने व्हाट्सएप पे सेंड कर दिया फ्रेंड्स। इस तरह से देखिए, जब ये सेकंड वाला जो फ्रेंड्स है जिसने हमें व्हाट्सएप भेजा है मैसेज, अब ये सामने वाला अगर डिलीट भी कर देता है, अब रिवन कर देता है, तो इससे हमें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। देखिए ये सामने वाला ने मैसेज को डिलीट कर दिया है, आप देख सकते हैं। इस तरह से इसने मैसेज को डिलीट कर दिया, लेकिन इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है क्योंकि हमने इस मैसेज को अपने व्हाट्सएप में सेंड कर दिया है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो चलिए देखिए मैंने इस मैसेज को अपने व्हाट्सएप में ट्रांसफ़र कर दिया है ताकि सामने वाला डिलीट करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा और ये मैसेज मुझे दूसरे को भी सेंड नहीं करना पड़ा और ये बिल्कुल सेव है।
शो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक यहाँ से लाइक कर दें और चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब कर इस बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पे क्लिक कर दें ताकि ऐसे ही आने वाली यूजफुल वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो इस कमेंट बॉक्स में जाकर हमें कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।